नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Chandni. आप सभी का मेरे YouTube channel terrace gardening with Chandni में स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से कढ़ी पत्ता के बारे में कुछ ज़रूरी बातें शेयर कर रही हूँ। आप लोग देखिए, ये मेरा कढ़ी पत्ता का प्लांट है और इसमें कितने अच्छे से ग्रोथ हुआ है। और बहुत दिन हो गया, लगभग दो तीन माह हो गया मैं इसमें किसी भी प्रकार का खाद नहीं डाली हूँ, फिर भी इसमें बहुत अच्छे से ग्रोथ चल रहा है। इसका क्या कारण है, ये सारी बातें आप लोगों को मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है मेरा कड़ी पत्ता का जो प्लांट है। और ये जो ग्रोथ आप लोगों को दिख रहा है, ये अभी एक से डेढ़ माह के बीच ही इसमें इतने अच्छे से ग्रोथ हुआ है। और ये जो मेरा कड़ी पत्ता का प्लांट है, इसको मैं जुलाई में इसी रेनी सीज़न में लगाई थी। और उस समय ये जो मेरा प्लांट था एक से डेढ़ फीट का था और अभी इसमें बहुत अच्छे से ग्रोथ चल रहा है। तो कढ़ी पत्ता का जो हमारा प्लांट होता है उसको नमी बहुत पसंद होता है। उसमें हमको नमी बना के रखना है, उसके आसपास को हमको सूखा नहीं रखना है। तो सबसे पहला बात, अभी समर सीजन चल रहा है तो समर सीजन में आप अपने प्लांट को, चाहे आप पॉट में लगाए हो, ग्रो बैग में लगाए हो या ज़मीन में लगाए हो, किसी भी में लगाए हो, आप अपने प्लांट के आसपास नमी बना के रखिए। उसमें बहुत अच्छे से आप पानी डालिए, क्योंकि अगर हमारा जो प्लांट है उसमें बहुत अच्छे से पानी नहीं मिलेगा तो जो हमारा प्लांट है वो अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो सबसे ज़रूरी बात ये है कि आप उसको अच्छे से पानी दीजिए, उसको नमी बहुत पसंद होता है। हाँ, मैं आप लोग को बताती हूँ, देखिए कितने अच्छे से इसमें ग्रोथ हुआ है। आप लोग को यहाँ से देखिए, ये ये जो जहाँ से ग्रोथ इसका स्टार्ट हुआ है वहाँ से ये ब्राउन दिख रहा है और ऊपर जो है वो ग्रीन दिख रहा है। तो लगभग एक से डेढ़ फीट का जो ग्रोथ है वो एक महीने के अंदर में लगभग हुआ है, ये देखिए। और इसका सिर्फ एक कारण है, और जिस समय ये ग्रोथ हुआ है स्प्रिंग समय से ही इसमें, स्प्रिंग के बाद से ही इसमें ग्रोथ स्टार्ट हुआ है। जब विंटर सीजन चल रहा था तो मैं ज़्यादा पानी नहीं डाल रही थी क्योंकि ठंड था तो हो सकता है पानी ना हो करके, लेकिन जैसे ही समर सीज़न स्टार्ट हुआ मैं इसमें पानी बहुत अच्छे से दे रही हूँ, तब से इसमें बहुत अच्छे से ग्रोथ चालू हो गया है। उसके साथ साथ हमको जो इसके नीचे के लिप्स हैं जो पीले पड़ जा रहे हैं उसको हमको कट कर देना है, उसको हमको निकाल देना है। और इसके साथ साथ अगर आपका प्लांट एक डेढ़ फीट से दो फीट का होगा, छोटा ही होगा, तब भी से आपको बहुत ज़्यादा उसके लिप्स को नहीं तोड़ना है, लेकिन बीच बीच में आप उसके एक दो लिप्स को तोड़ के अपनी सब्जी के लिए आप उसको यूज़ करते रहिए। उसके ऊपरी जो हिस्से का जो लिप्स रहेगा उसको हमको नहीं तोड़ना है, ये ध्यान रखना है आपको। नीचे इस तरीके से नीचे से उसके लिप्स को देखिए, ये सारे लिप्स ये जितने भी दिख रहे हैं आपको ब्रांचेस, इस सब में लिप्स था, हम लोग उसको तोड़ते तोड़ते गए हैं। और ये जो है वो आपके प्लांट के लिए फ़ायदेमंद ही रहेगा, इससे आपके प्लांट को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा, उसका जो ग्रोथ है वो बढ़ने लगेगा। देखिए अभी अभी इसको हम लोग तोड़े हैं तो तोड़ के नीचे से आप उसको डालते जाइए, ऐसा नहीं देखिए आपकी वो बहुत बड़ा होगा तब हम उसको यूज़ करेंगे। नमी को आपको इसका बराबर बना के रखना है। इसके साथ साथ इसमें जैसे भी बहुत समर सीज़न चल रहा है, बहुत गर्मी है तो हमको कुड़ाई नहीं करना है, लेकिन दूसरे सीज़न में हमको जड़ को थोड़ा छोड़ के तीन चार इंच हमको छोड़ के चारों तरफ़ इसकी अच्छे से गुड़ाई कर देना है और इसमें हमको खाद डालना है। जड़ के पास हमको कभी भी खाद नहीं डालना है। इससे जो हमारा बहुत ज़्यादा जो खाद होता है उसमें गर्मी होता है, जिससे हमारे प्लांट को नुकसान हो जाता है। तो कुछ दूरी में तीन चार इंच के सर्कल में चारों तरफ़ आप उसको कुड़ाई करके उसमें आप खाद डाल दीजिए। और कुड़ाई करते समय भी आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से ही कुड़ाई करना है, बहुत ज़ोर से हमको कुड़ाई नहीं करना है कि जो हमारा रूट्स है वो डैमेज हो जाए, इससे हमारा प्लांट जो है वो कभी-कभी सूख जाता है। तो हमको इस बात का भी ध्यान रखना है। यहीं पर देखिए मैं कुछ ये मेरे प्याज के पौधे लगे हुए हैं और ये भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं और इसको हम लोग मई के फर्स्ट में हार्वेस्ट कर लेंगे और अभी ये हार्वेस्ट करने के लिए रेडी नहीं हुए हैं, पता चल जाता है जब हार्वेस्टिंग का समय आता है। तो इसमें बल्ब भी बहुत अच्छे से बन रहे हैं। और यहीं पर देखिए कुछ मैं अपनी मिर्ची के पौधे भी लगाई हुई हूँ। ये सब छोटे-छोटे मिर्ची के पौधे हैं, कलर कलर के, पर्पल कलर के, और ये गोल वाला मिर्ची है, इसमें मरोड़िया रोग हो गया है, इसका मैं ट्रीटमेंट इसको कर दूँगी। और ये वाला जो है येलो मिर्ची है, छोटा वाला, ये सब बहुत अच्छे से लगे हुए हैं। इनको मैं अभी पॉट में नहीं लगाऊंगी, ग्रो बैग में नहीं लगाऊंगी, जब रेनी सीजन आएगा तब मैं लगाऊंगी। यहीं पे देखिए ये मेरा कुंदरू भी लगा हुआ है और कुंदरू भी बहुत अच्छा वेजिटेबल प्लांट्स है, इसमें हर लीव्स में कुंदरू लगता है और ये बहुत अच्छा खाने के लिए है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है मेरा जो प्लांट है। दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, मेरी जानकारी जो है वो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। आप लोग मेरा वीडियो लास्ट तक देखिए, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.